हेलो फ्रेंड्स वेलकम बैक टो चैनल दसीक्रेट ऑफ इन्वेस्टिंग दोचर पीस में लोगों को दोस्तों देखने को मिला कि बहुत सारे आई प्यो मार्केट में लिस्ट हुए उसमें से कुछ ने बहुत ही अच्छा प्रफॉर्म किया एक ही एक दिन में आप लोगों को कुछ स्टॉक 100% की रिटन प्रवाइट कराके दिखाई दिये और कुछ स्टॉक ने अभी तक अच्छा प्रफॉर्म करते हुए नहीं दिखाया है लेकिन दोस्तों वाँ इस वीडियो में जिस स्टॉक के बारे हम लोग डिस्कॉसन करने वाले हैं उसने लिस्टिंग टाइ कि यहां दोस्तों आप लोग ने देखा लगातार यह स्टॉक अपने निव हाइस को ब्रेक करके लगातार हायर हाइस बनाता जा रहा है और आज की दिन भी आप लोगों को देखने को मिला लगबग 6-7% के तेजी स्काउंटर में देखने मिली और आज का हाई 1046 के अराउं तब से अभी तक इसने 250% से भी ज्यादा गी रेटन हम लोगों को प्रवाइट कराके दिखा दिये हैं उसका दोस्तों कारड भी हैं लॉकडाउन के वज़े से हम लोगों ने देखा कि बहुत सारे लोग स्टॉक मार्केट को लेके बहुत सीरियस हो गया है नए-ने डीमेट एकाउंट खुल ला है जिसका फाइदा इस कंपनी को देखने को मिल ला है अगर हम लोग कंपनी की फंडामेंटल की बात करें तो हाला कि कंपनी अभी स्माल कैपी है डीमेट अकाउंट ओपन करने में जरुदा के बाद एंजल बोकिंग का ही नाम आता है और आप लोगों म जो बहुत ही सांदार एक तरीके से हम लोग बोल सकते हैं अगर कंपनी की उपर डेप्त की बात करें तो लगबग 1170 क्रोड के आसपास का कंपनी की उपर डेप्त है जो पुड़ा सर जरूर जादा हम लोगों को देखने हों मिल सकता है लेकिन दोस्तों कंपनी लगातार आने वाले टाइम में बहुत ही जादा फाइदा हो सकता है क्योंकि लगातार डीमेट अकाउंट आपको खुलते हुए नजर आएंगे और प्रोक्रिस में इसको मुनाफ़ा ही मुनाफ़ा करता हुआ यह कंपनी आपको दिखा सकती है अगर हम लोग कंपनी की सेल्स क्रोड क जेनरेट कर पाती थी और आप 2021 की सेल्स देखिए लगबग 1290 करोड के आसपास की आपको देखने मिली है और 297 करोड का कंपनी को प्रोफिट होता हुआ दिखाई दिया है तो 400 में आप लोग ने देखा कंपनी बहुत ही गुना अपना प्रोफिट जेनरेट करके दिखा र अगर कंपाउंट सेल्स क्रोथी बात करें तो 23% की पिछले 5 सालों से देखने को मिलेगी इस काउंटर में और हम लोग सेरोल्डिंग पैटन की बात करें तो आप लोग उसमें भी देखेंगे कि लगातार FIIs इसमें स्टेक बढ़ाते हुए नजर आ रहा है सब्तमबर 2020 में 4.32% का स्टेकोल्ड करते थे डिसमबर 2020 में 4.74 का कर दिया और इस क्वाटर में आप लोग देख रहा है 5.01 के स्टेक आपको देखने को मिला है डिया इस ने भी बहुत ही सांदार तरीके से बाइंग करी थी पिछले क्वाटर में 8.72% का स्टेकोल्ड करती थी 2020 सेप्तमबर में और बढ़ा के 12.45 का कर दिया था इस पिछले क्वाटर में थोड़ा से स्टेक जरूर कम किया है लेकिन बहुत ही माइनल स्टेक कम होता हुए दिखाई दिया है 12.45 से 11.97 तक बहुत ही सांदार तरीके सी ये काउंटर आपको प्रफॉर्म करता हुए दिखाई दे रहा है अगर आप लोग चार्ट पर देखेंगे तो लगातार आपको higher highs बनते हुए दिखाई देंगे एक ही ट्रेंड में आपको ये stock trade होता हुए दिखाई देगा तो अगर आप लोग इसमें investment करते हैं थोड़ा long time के लिए करते हैं तो बहुत ही अच्छी बात हो सकती है क्योंकि जल्दी आपको 1100 का level इस stock में देखने को मिलेगा 100% analyst rating भी आपको देखने को मिल जाए कि जो कि बहुत बड़ा positive indicator है इस company का तो अगर आप लोग को पास stock है तो बेचने गलती बिल्कुल भी मत कीजेगा क्योंकि 1100 का level जरूरी आने वाले कुछी दिनों में आपको ये stock टच करता हो दिखाई देगा इस वीडियो में बस इतना ही मिलते हैं आपको अगले वीडियो में तब तक लिए बाई बाई